Hi guys, welcome back to my channel SAVOURY MUNCH. मैं हूं सरिता और आप सब लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्ते। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आ गई हूँ विंटर स्पेशल। तो विंटर स्पेशल में आज हम लोग बनाने वाले हैं आलू और प्याज के पत्ते की सब्जी। तो गांव हो या शहर हो, हर किसी को मालूम होता है प्याज का महत्व। तो मुझे आप लोगों को बताने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि प्याज खाने के कितने फ़ायदे हैं। सो फिर चलिए बिना टाइम गवाए हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा और अगर आप लोगों को रेसिपी पसंद आ जाए तो लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो प्याज के पत्ते की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने प्याज को अच्छे से धो के और फिर इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के ले लिया है। तो पहले धोए, उसके बाद छोटे टुकड़ों में काटें। तो अभी ये काट के तैयार कर लिया है मैंने। तो अभी कढ़ाई गरम कर लेते हैं। तो कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दिया है गरम होने के लिए। अभी इसके अंदर ऐड कर देंगे हम तेल। तो आप जो भी तेल खाते हैं उस तेल में आप बना सकते हैं। अभी इसके अंदर ऐड कर देंगे हम जीरा। तो आधा चम्मच जीरा ऐड करें और उसके बाद आधा चम्मच आप राई ऐड कर सकते हैं। दोनों को अच्छे से चटकने देंगे, यानी कि इसको अच्छे से ब्राउन होने देते हैं। फिर इसके अंदर हम ऐड कर देंगे कटा हुआ प्याज। तो प्याज जो है मैंने दो मीडियम साइज़ का काट के ले लिया है और टमाटर तीन काट लिया है। तो सबसे पहले इसके अंदर हम प्याज ऐड करेंगे और फिर इसे भूनेंगे। तो टमाटर आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन टमाटर जब आप डालेंगे तो सब्ज़ी का जो स्वाद है वो दो गुना और बढ़ जाएगा, यानी कि बहुत ही टेस्टी बनता है। तो टमाटर ज़रूर ऐड कीजिएगा प्याज के पत्ते की अगर आप सब्ज़ी बना रहे हैं तो। तो अभी हम प्याज को अच्छे से भून लेते हैं। तो प्याज को मैंने बारीक काटा हुआ है, आप किसी भी शेप में इसे काट सकते हैं। और अभी इसे भून के ले लेते हैं। साथ ही एक साइड से मैंने इसमें टमाटर डाल दिया है, तो दोनों साइड बाय साइड होते रहेगा, यानी कि कम टाइम में हम लोग सब्ज़ी बना के तैयार कर सकते हैं। तो कढ़ाई थोड़ा बड़ा है तो एक साथ मैंने दोनों डाल दिया है और दोनों साइड बाय साइड हम भूनते रहेंगे। साथ ही मैंने दो बड़े साइज़ का आलू काट लिया है। तो कच्चा आलू है जिसका छिलका उतार के मैंने काट लिया है, तो वो इसके अंदर मैंने ऐड कर दिया है। तो मैं आलू और प्याज मिक्स सब्जी बना रही हूँ। आप सिर्फ प्याज का भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे आलू और प्याज का जो सब्ज़ी है उसका स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है, सो मैंने इसमें आलू भी ऐड किया है। तो अभी आलू को अच्छे से भून लेते हैं। हल्का सा इसमें नमक डाल देती हूँ ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। जो इसमें मैंने टमाटर डाला है वो नमक डालने से सॉफ्ट हो जाता है। बस इसे ढक के दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दे और पकने दे।
तो अभी जो है तीन मिनट हो चुका है तो अभी खोल के इसे मिक्स कर देते हैं। और अब देख रहे हैं कि टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है तो अभी इसे मिला लेते हैं। आलू जो है वो हमें पका लेना है अच्छे से, उसके बाद ही इसके अंदर हम ऐड करेंगे प्याज। तो अगर आप पहले ही आलू पका लेते हैं तो प्याज को ज़्यादा गलाने की ज़रूरत नहीं होगी और अच्छे से सब्ज़ी बन के आपका तैयार हो जाएगा। तो अभी इसके अंदर मैं हल्दी ऐड कर रही हूँ। हल्दी डालने के बाद इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर है, सारा चीज़ मैं छोटे चम्मच से इसमें ऐड कर रही हूँ, आप अपने सब्ज़ी के हिसाब से बढ़ा सकते हैं। उसके बाद मैंने इसके अंदर यूज़ किया है धनिया पाउडर। तो धनिया पाउडर जो है मैं इसके अंदर दो चम्मच डाल रही हूँ। एक चम्मच Garam Masala, ये होममेड Garam Masala है, आप कोई भी सब्ज़ी मसाला इसमें ऐड कर सकते हैं। अब ये सारी चीज़ें डालने के बाद अभी इसे एक बार और अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो इसे अच्छे से मिलाने के बाद फिर हम इसे ढक के रख देंगे ताकि ये जो मसाला है अच्छे से भून के तैयार हो जाए। तो गैस का जो फ्लेम है अभी मैंने लो कर दिया है और अभी इसे ढक के दो मिनट के लिए छोड़ देते हैं और पकने देते हैं। दो मिनट के बाद फिर से मैंने ढक्कन हटा दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और इसका कलर देखिए बहुत अच्छा आया है। साथ ही आलू भी इसका जो है वो सीज गया है। अभी इसमें ऐड कर देंगे हम कटा हुआ प्याज का पत्ता। तो थोड़ा-थोड़ा प्याज का पत्ता डालते हुए मिलाते जाएंगे, इकट्ठे एक बार में पूरा नहीं डाल देना है तो मिलाने में प्रॉब्लम आएगा। तो थोड़ा-थोड़ा डालते जाए और मिक्स करते जाए। इससे होगा ये कि प्याज जो है वो धीरे-धीरे सॉफ्ट होते जाता है और आसानी से बनके सब्जी तैयार भी हो जाता है। तो लास्ट में कभी भी डालें, एक ही बार में आलू और प्याज का पत्ता ऐड ना करें, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा सब्जी गल जाएगा। तो प्याज का पत्ता जो हमें थोड़ा सा हरा रखना है, बहुत ज़्यादा गला के नहीं पकाना है। तो अभी थोड़ा-थोड़ा इसे मिक्स करते हुए हम पकाएंगे। तो अगर आपका प्याज का पत्ता थोड़ा ही हो और अगर आप इसे बहुत ज़्यादा नहीं गलाना चाहते हैं तो विदाउट लीड आप इसे पका सकते हैं, यानी कि आप ढक्कन ना डालें और बिना ढक्कन डालें बस तीन चार मिनट के लिए मिलाएं और निकाल लें। थोड़ा सा नमक मैं और ऐड कर रही हूँ टमाटर के टाइम में मैंने थोड़ा सा नमक डाला था और अभी थोड़ा सा और नमक ऐड कर दिया है। अभी नमक डालने के बाद इसे भून लेते हैं।
तो ये जो आलू और प्याज का सब्ज़ी है, इसे मैं ड्राई बना रही हूँ, ज़्यादा गीला नहीं कर रही हूँ। तो इसे कभी भी आप ड्राई ही बनाएं। तो अब इसे ढक देते हैं पकने के लिए। तो इसे ढक के हम कम से कम तीन से चार मिनट के लिए रखेंगे ताकि अच्छे से पक जाए और इसका पानी भी अच्छे से सूख जाना चाहिए। तो फिर से आप लोगों को ये खोल के दिखाती हूँ मैं। और ये देखिए कितना ज़्यादा पानी छोड़ दिया है, क्योंकि प्याज जो है और नमक वो दोनों मिक्स होता है और पानी काफ़ी अच्छे से छोड़ता है, क्योंकि प्याज के पत्ते में भरपूर मात्रा में पानी होता है जो ढकते साथ ही छोड़ देता है। और मैंने इसमें अलग से कोई भी पानी यूज़ नहीं किया है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। सो अभी और इसे सुखा लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए पानी को मैंने अच्छे से सुखा दिया है और सब्ज़ी जो है काफ़ी टेस्टी बन के तैयार हुआ है। तो अभी ऐसे ही हम थोड़ा सा मिक्स करेंगे और उसके बाद हम गैस बंद करेंगे। सब्ज़ी जो है रेडी हो चुका है। तो आप इसे दाल चावल के साथ खा सकते हैं, पराठा पूरी के साथ खा सकते हैं। ये सब चीज़ के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। तो कैसे भी बनाएं और इन्जॉय करें, और ख़ास तौर पे ठंडी में तो आप लोग ये ज़रूर बना के खाएं, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन्स पाए जाते हैं जो हमारे सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो फिर आप लोग भी इसका सब्ज़ी बनाएं और अपने आप को स्वस्थ रखें।
तो ये लीजिए गाइज, हमारा टेस्टी एंड हेल्दी आलू प्याज की सब्ज़ी बनके तैयार है। तो अगर आप लोगों को ये सब्ज़ी पसंद आ गई हो तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको जाए। और हाँ, लाइक और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।